एक फैमिली होती है जिसमें चार वच्चे और एक मदर होती है इस फैमिली में मर्डर हो जाते है तो इसके बाद सिर्फ ब्रदर और एक सिस्टर बची हुई होती है मर्डर का जो इलसाम होता है ये भाई पर लग जाता है क्योंकि छोड़ी सिस्टर ने बताय होता है कि मेरे भाई नहीं मर्डर किया है अब ये छोटी वची जब बढ़ी हो चुकी है तब उसे पता चलता है कि शायद उसके ब्रदर ने ये खुन किये ही नहीं थे आज की मुवी डार्क पेसेस ये बहुती कंपेलिंग मिस्ट्री थिलर है जैसी स्टोरी आगे बढ़ती जाती है बहुत सारी चीज़े अनफोल्ड होती रहती है आपको कभी भी ये मुवी बोर नहीं होने देगी एक बहुत ही बेस्ट मुवी गौन गल जो भी एक मिस्ट्री थिलर ही थी उसके राइटर ने ये मुवी लिखी है तो चलिए शुरू करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमें दिखता है कि मर्दर लीभी को कह रहे होती है कि तुमसे बहुत ही प्यार करती हूँ ये हमेशा तुम याद रखना ये एक फ्लैश बैक का सीन था इसके बाद लीभी हमें होस्पिटल में दिखाई गई है और उसे पूछा जा रहा होता है कि मर्डर किस ने किया था अब हमें प्रेजेंट दिखाये जाता है और लीभी बड़ी हो चुकी है लीभी हमसे कहे रहे होती है कि मर्डर हो जाने के बाद बहुत सारे लोगों ने मुझे हेल्प की थी बहुत सारे पैसे उसे मिले थे इस पैसों से अगर वो कुछ भी ना करे तो भी यह रह सकती थी और इसने यही किया है अब वो बड़ी हो चुकी है फिर भी उन्हें पैसो पर वो जी रही है अब यह इसके अकाउंटन के पास आ चुकी है यह हमें दिखता है इसका अकाउंटनने से कहता है एक बड़ी प्रॉलम आ चुकी है तुम्हारे जो सब पैसे थे यह सब अब खतम हो चुके है लीवी को बिलिव नहीं होता लीवी को जो लोग पैसे पहचते थे अब वो नहीं भेच रहे अब वो बड़ी हो चुकी है और लोग इस इंसिडन्ट के बारे में भूल रहे है लीवी ने इस इंसिडन्ट पर एक बूग भी लिखा था उसके भी ज़्यादा कॉपेज वगरा सेल नहीं हुए लीवी यह सुनकर सप्राइस्ट होती है लीवी कहती है कि ऐसा कैसे हो सकता है अब वो क्या करेगी यह उसे पता नहीं है उसका अकाउंटर उसे कहता है कि अच्छी बात हो सकती है अब तुम फाइनली अपने लाइफ में कुछ कर सकती हो लीवी एक टोटल लूजर होती है उसे life में क्या करना है कुछ काम करना है या नहीं ये भी पता नहीं होता लिवी जब घर पर आती है तो वहाँ बहुत सारे later पड़े हुए होते है एक later जब वो open करती है तो उसे invitation आया होता है अगर वो उस जगा पर जाए तो उसे बहुत सारे पैसे मिल सकते है जिस आत्मी का ये later होता है उसे फिर वो call करती है ये उसे मिलने के लिए एक laundry के हाँ बुलाता है लाइल अपने आपको introduce कराता है और कहता है कि मैं मेरे club में तुम्हे invite करना चाता हूँ लाइल एक club चलाता है जिसमें सब जो लोग होते ये सब murder में ही interested होते ये murder solve करने कोशिश करते है murder के जो victims होते हैं इनसे वो बात करते है murder के बारे में सब थेरी जगरा बनाना इन्हें अच्छा लगता है अब इस club में लिभी को लाइल बुला रहा होता है लिभी को 500 डॉलर्स मिलने वाले होते है और वो खहती है कि अब मुझे 1000 डॉलर्स चाहिए life 700 डॉलर्स में उसे मना लेता है उसे ये भी कहता है तुम्हें उस incident के बारे में हमसे बात करने पड़ेगी अब हमें फिर से जब लिभी छोड़ी थी वो पास दिखाया जाता है इसमें इनकी मदर इनके लिए breakfast बना रही थी तब ही वहाँ उसका ब्रदर आया इस ब्रदर का नाम बेन होता है बेन वहाँ से जा रहा था पर मदर ने उसे रोक लिया उसे breakfast खाक कर जाना चाहिए इसलिए उसने उसे रोका होता है बेन ने एक hat पेने होती है उसकी मदर इसके लिए उसे टोकती है पर वो मानता नहीं उसकी sister फिर उसे join करती है और फिर से उसकी hat की बात आती है उसकी hat निकालने के लिए उसे बोला जाता है और Libby अब Lyle के लब में आ चुकी है, यहाँ पर जो लोग होते हैं, यह बहुत इंतुजियास्टिक होते हैं, एक्च्छली मर्डर कैसे किया गया होगा, यह सब वो ट्राय करकर देख रहे होते हैं, एक रूल प्लेई कर रहे होते हैं, Libby को यह सब uncomfortable लगता है, पर Lyle कहता है कि तुम उपर चलो, उपर जो सब लोग है, यह बहुत इप्रोपेशनल्स है, Libby को फिर एक आदमी जो मर्डर हुआ था, इस सब की डिटेल्स बताना स्टार्ट करता है, वो कहता है कि तुमारी भाई पर सब आरोप आ चुका था, तुम बहुत ही छोटी थी, और तुमारे वर्ड्स पर बिलिव नहीं किया जा सकता था, फिर भी तुमारे प्रदर को जेल में डाल दिया गया, तुमारा रदा सैतान पर बिलिव करता था, तो इसलिए सब लोगों ने कैसे रिया किया था, लीवी को किसी भी क्रिसी के बारे में पता नहीं होता, यह बहुत ही छोटी थी, तो बहुत सारे इसे चीज़े पता नहीं है, क्रिसी एक लड़की थी, जिसने बेन पर आरोप लगाया था, कि उसने उसका रेप किया है, उसके साथ सैतान की वार्श फिर चेल जाती उठती और कहती है तुम्हें उस रात के बारे में कुच भी पता नहीं है अभी यहाँ से चली जाती है इसके बाद हमं फिर से पास दिखाया जाता है यहाँ में बेन दिखता है बेन कोच रग्स करने वाले बच्चों के पास आकर बैठ जाता है बैंक car out करना चाहता है तो ये स्टोर्रीज बताना स्टार्ट कर देता है इसके बाद मदर हमें दिखती है और उसके बात से इक आत मीय आता है इससे उसने लोन लिया होता है यह उससे कह रहा होता है हमारे जो crops है यह अच्छे big near है मदर farming ही करती है यह दिये कि पीछले साल अच्छे crops नहीं आये थे पर इस साल अगर अच्छे crops आ गए तो सब कुछ बदल सकता है यह आदमी कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला बैंक अब हमारी सब की जमीन ले लेने वाली है अगर उन्हें पैसे नहीं मिले तो हम आप पूटपात पर आ जाएंगे उसे कुछ भी करकर पैसे लाने के लिए बोल रहा होता है अब हम फिर से present देखते है नेक्स दिन लिभी फिर से लाइल से मिलने के लिए आती है वो गहती है कि तुम्हें help कर सकती हो जो तुम investigation कर रहे हो इसमें मैं भी तुमारा साथ दूँगे पर इसके लिए उसे पैसे लगने वाले होते है लाइल भी यह पैसे देने के लिए मान जाता है इसके बाद लिली उसके ब्रदर से मिलने जेल में आती है लिभी का ब्रदर उसे कहता है कि अब उसने high school diploma complete कर लिया है वो degree ले रहा है यह बहुत ही खुश लिभी को देखता है तो लिभी पुछती है कि ऐसा क्या हो चुका है बेन कहता है कि मैंने court में जो भी कहा वो सब कुछ गलत कहे दिया था तब मेरे school में मुझे cool बनना था इसलिए मैं सब कह रहा था मुझे इसके consequences कुछ समझ में ने आ रहे थे लिभी पूछती है कि अगर यह सच है तो तुमने appeal क्यों नहीं की थी इसका प्रदर कुछ भी बोल नहीं रहा होता तो इक गुस्से में यहाँ से चली जाती है इसके बाद हमें फिर से past का बेन दिखाय जाता है यह उसकी girlfriend के साथ है यह इस दिन उसे मिलने के लिए आता है तो इसकी girlfriend बहुत ही चीड गई होती है इसके girlfriend का राम डियोंडरा होता है डियोंडरा उसे अपने room में लेकर जाती है और अधने intimate हो जाते है इसके बाद उसे पुछती है कि स्कूल में तुमारे बारे में कुछ भी बात है की जा रही है तुमको छोटी लड़कियों को खेत में लेकर गए और तुमने सेतान की फूजा की थी तुमने उन्हें मुलेस्ट भी क्या है ये भी बात की जा रही है बेन कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है ये सब अफ़वाय है यही नेकसिन में हम देखते है कि इन बच्चों की मदर को मिलने उसके sister आयो हुए होती है ये सिटी में रहती है और अच्छे से कमा वगरा लेती है मदर अब उसे जो भी सब प्रॉल्म से इन सब के बारे में कह रही हुती है मदर बेन को लेकर भी बहुत ही परिशान है बेन की जो गर्फरेन है वो प्रिगनेंट है अब ये दोनों मिलकर यहाँ से भाग जाने वाले है पर इने पैसों की प्रॉल्म है डियोंडरा का जो ब्रदर होता है ये बेन से कहता है कि तुमारे फादर से तुम पैसे ले सकते हो बेन कहता है कि मेरे फादर तो बहुत ही करीब है डियोन ड्रा का ब्रदर कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है मैंने बहुत सारा वीड उनके पास देखा था ये ड्रक्स तेल करते हैं तो पैसे इनके पास हो सकते हैं इसके बाद हम फिर से प्रेजेंट देखते हैं लीबी को लायल समझा रहा होता है कि तुम्हारे ब्रदर ने जो भी टेस्टेमोनी दी वो सब गलत हो सकती है तब ही सेतान वेगरा इसके वार्शिप करने का एक ट्रेंड ही चल रहा था सब बचे इसकी स्टोरी बना रहे थे बेन पर छोटी लड़कियों को मूलिस करने के चार्जेस लगे थे इसमें ही एक का नाम क्रिसी केट्स था अब लीबी को इसके बारे में पता चल चुका है तो क्रिसी केट्स के मदर से क्रिसी केट्स का वो नंबर ले थी है हम फिर से पास्ट में देखते है कि मदर को प्रिंसिपल ने बुलवाय होता है बेन ने जो सब क्या है यह उसे बताया जाता है यह रोने लग जाती है अगर सचनुज में ऐसा हुआ होगा तो वो बहुत ही ट्रबल में है बेन कोप लॉयर भी लगेगा और इतने सारे पैसे इसके पास नहीं है यह सच निकालने के लिए क्रिसी की घर पर जाती है वहाँ पर उसके पैरन्ट विगरा भी होते है क्रिसी के भादर बहुत ही चिड़ गए होते है क्रिसी से जब मदर पुछती है तो वो भी सब कुछ बता देती है अब मदर को लगता है कि वो एक अच्छी मदर नहीं है उसके घर में सब प्रॉलम चलती रहती है इसी वज़े से बेन ने एक किया होगा कभी-कभी उसे लगता है कि उसे सूसाइड कर लेनी चाहिए अगर वो एक कर लेगी तो सब कुछ ठीक हो जाएगा उसकी जेस्टर उसके बच्चों का खयाल रख सकती है जेस्टर उसे समझाती है कि ऐसा मत बोलो तुम एक अच्छी मदर हो तुम हमेशा अपने बच्चों का खयाल रखती हो फिरसे हमें प्रेजन दिखाया जाता है और लीबी क्रिसी से मिलने के लिए आती है क्रिसी से जब लाइल सब कुछ पोछता है तो क्या हुआ था ये सब बता देती है लीबी पहचान जाती की जूट बोल रही है उस पर हो थोड़ा सा बिलिव नहीं करती लाइल को लग रहा होता है की फैमिली को मारने वाला क्रिसी के फादर ही थे लाइल बिल पे करने के लिए चला जाता है तो क्रिसी से लीबी बात करती है वो कहती है तुम्हारे फादर का मुझे अड्रेज चाहिए क्रिसी इसके लिए 50 डॉर्रस मांगती है लिबी उसे देती है क्रिसी उसे थोड़ा सा टाइम मांगती है क्योंकि अपने फादर से वो बहुत ही जादा टाइम हो चुका है और मिली नहीं है अब हम फिर से पास देखते है तो इन सब बच्चों के जो फादर थे वो घर पर आये थे मदर और फादर की फाइट हो चुकी थी फादर को कुछ पैसे चाहिए थे और मदर उसे दे नहीं रही थी यह फादर इस पर चीट कर ही वहाँ से निकल गया था लीभी अब अपने फादर को ढूड़ना जाती है एक जगा से वो पता लेती है और उसके फादर एक बहन फैक्टर में रहे रहे होते है यह जब यहाँ पोच्चती है तो पहले इसके फादर उसे पहचानते नहीं जब बच्पन की मेमिरी वो शेर करते है तो फादर को बिली हो जाता है कि उसकी हे डॉटर है लीभी अपने फादर से कहती है कि तुम अब बुढ़े हो चुके हो अगर तुमने यह किया था तो तुम आप सब कुछ बता सकते हो उसके फादर कहते है कि मैंने यह सब कुछ नहीं किया है ये कहे रहे होते हैं कि जब मैंने डियोंडरा के भाई की गाड़ी बाहर देखी तो ये मुझे पता जल गया था कि कुछ ना कुछ तो ट्रॉबल है यानि कि लीवी के फादर ने रात में वहाँ कुछ देखा था लीवी को इसके बारे में कुछ भी आईड़ा ने होती बेन की गल्फरेंड डियोंडरा उसका भाई इन सब के बारे में उसके फादर उसे कहते हैं लीवी को इसके बारे में कुछ भी पता ने होता लीवी अब यहाँ से चली जाती है पास में डियोंड्रा का ब्रदर बेन और डियोंड्रा ये सब उसके फादर से मिलने के लिए आये हुए है डियोंड्रा के ब्रदर से बेन के फादर ने बहुत सारे बैसे लिये थे और वो उसे वो मांग रहे है यह Ben के लिए है यह भी उन्हें कहा जाता है Ben हमने फादर से मिलता है और कहता है कि अब मैं भी फादर बनने वाला हूँ Ben के फादर कहते है क्या तुम शूर हो कि यह तुम्हारा ही बच्चा है Ben थोड़ा सा सस्पीश यह सोचाता है आद में जब ये सब घर आ रहे होते तो डियंडरा और उसका भाई ये दोनों ड्रक्स करने लग जाते है इसके बाद ये तलवार वेकरा निकालते है और जाकर सैतान के लिए सैक्रिफाइज लेना चाते है ये बेन के सामने ही एनिमल्स को मारते है प्रेजन में हम देखते है कि लिभी अपने ब्रदर से मिलने के लिए आती है उसने जो सब प्रोग्रेस की है इन्विस्टिकेशन में वो सब उसे बताती है इसका ब्रदर उससे कहता है कि ब्लीज ये सब मत करो तुमने उस वक जुट बोला था इसी वज़े से मेरी सब लाइब बरबाद हो चुकी है पर फिर भी मैंने तुम्हें माफ कर दिया है तुम ये सब कर रही हो तुम मुझे ये सही नहीं लग रहा बेन बिलिव नहीं करता कि उसके फादर ने ये सब क्या होगा पिन लिवी से कहता है क्या तुम्हें अभी सच मुझ में कुछ भी डाउट है कि ये मैंने किया था लिवी कहती कि हाँ मुझे लगता है क्योंकि हमारी फैमिली बहुत ही घटिया है मैंने भी लोगों को हर्ट किया है कभी कभी मुझे लगता है कि हमारी जीन्स में ही ये सब चीजे है इसका प्रदर उसे कहते है कि मुझे लगता था कि मैं ही इंप्रिजन्ट हो तुम अपने एक खयाली दुनिया में एक जेल में बन चुकी हो ये भी सची होता है लीभी कभी भी सत्में से उबर नहीं पाई है फिर जा में पास दिखा जाता है और मदर अपने बेटियों से पूछ रही होती है ये क्या बेन ने कभी तुमें कुछ गलत तरीके से टच किया है इसकी सब बेटिया कहती कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था वो बहुत ही वीरड है उसके रूम में बहुत ही गलत गलत चीज़े है मदर रात में जाकर सब चीज़े देखने लग जाती है यहाँ बेन की डाइरी में से रिलेटेट बहुत सारी चीजी लिख्वी होती है ये सब बो देखती है क्रिसी को अपने फादर का पता उसे देना था जब ये उससे मिलने के लिए आती है अब वो उसे सच पता थी है क्रिसी कहती है कि जब मैं छोटी थी तो बेन मुझे सिखाया करता था मुझे उस पर crush हो गई थी मैंने जब उसे बताया तो उसने ठुकरा दिया वो हमेशा मुझे अच्छी तरीके से पेश आता था कभी भी उसने मेरे साथ कुछ गलत नहीं किया था जब उसने मुझे ना बोल दिया तो मैं उस पर चिट गई थी उन दिन डिवी पर जो दिखाया जाता था कुछ लड़किया मोलेस्ट हो चुकी है तो यही चीजे सब मैंने पुलिस को बता दी थी एक्च्छल में वैसा कुछ भी नहीं हुआ था लिवी को अपने ब्रदर के लिए बहुत बुरा लगता है फिर से हम पास देखते हैं और मदर से मिलने के लिए एक आदमी आया हुआ है यह उसके सब रबल्स दूर कर सकता है यह इसे एक डील कर रही है अब हम फिर से प्रेजन देखते हैं प्रेजन में लिवी और लाइल दोनों डियोंडरा की ब्रदर से मिलने के लिए आते हैं इसे वो डियोंडरा की बारे में पूछ रहे होते हैं यह कहता है कि डीयोंडरा 25 ये से मिसिंग है डीयोंडरा का ओर एक नेम था इसके बारे में इन दोनों को पता चल जाता है डीयोंडरा मिसिंग थी क्योंकि उसका सचमुछ नाम जो है यह किसी को पता नहीं है लिवी जब डीयोंडरा का new name सरच करती है तो डियोंडरा का पता उसे मिल जाता है फिर से पास्ट हम देखते है यह डियोंडरा प्रेगनन्ट है तो अपने बॉइफ्रेंड यानि की बेन को कह रही होती है कि हमें यहाँ से निकल जाना चाहिए बेन के घर पर उसकी कुछ पैसे है यह वो लेकर आ सकता है बेन उस पर शक कर रहा होता है कि क्या सचमुच में यह इसका ही बेटा है तो उसे वो मारती है और कहती है मैं सिर्फ तुमसे बैर करती हूँ यह फिर रात में बेन के घर पर जाकर पैसे लेकर आने वाले होते है फिर से present में Libby अब Diondra से मिलने के लिए आती है Diondra सपराइस्ट होती है पुर हो कहीं ती है कि मुझे हमेशा से लगा था यह तुम कभी ना कभी तुम मुझे ढूदी लोगी Libby जब उस incident के बारे में Diondra से पूछती है तो डियोंडरा कहती है कि उस रात मैं अपने घर पर ही थी बेन तुमारे घर पर जाकर सब पैसे लेकर आने वाला था हम भाग जाने वाले थे पर सुबह तक वो घर पर आया ही नहीं सुबह मुझे मर्डरस के बारे में पता चला हम पास देखते हैं और वहाँ पर डियोंडरा और बेन दोनों बेन के घर पर आ चुके है यानि कि पिछले सीन में डियोंडरा जो लिवी से कह रही थी यह सब कुछ जूट था प्रेजेंट में लिवी डियोंडरा पेगनन थी तो उसे बच्ची भी हो चुकी है इसे भी वो देखती है लिवी के लिए सब कुछ जादा हो जाता है वो डिरेक्ली बात्रूम में चली जाती है बातरों में उसे देखता है कि उसके मदर का जो निकलेस था ये डियोंडरा के पास है या वो suspicious हो जाती है जब लीवी नीचे आती है तो उसके सर पर डियोंडरा की बेटी वार कर देती है और लीवी यही बेवस हो जाती है पास्ट में हम देखते हैं कि डियोंडरा और बेन तोनों घर पर थे तभी इनकी बड़ी सिस्टर वहाँ चुकी थी यह चिलाने लग गई थी तो डियोंडरा उसका गला दबाने लग गई तभी एक आदमी घर में आया था मदर जिस आदमी से डिल कर रही थी यह वही आदमी है वो अंदर आया और मदर को उसने मार दिया बेन आवाजे आ रहे थी यह सब देखने के लिए गया तो डियोंडरा ने उसकी सिस्टर को मार दिया जिस आदमी ने मदर को मारा था इसकी छोटी सिस्टर को भी उसने ही मार दिया यहाँ से लीवी escape हो चुकी थी जब एक killer भास से चला गया तो बेन को पता चला कि डियोंडरा ने उसकी सिस्टर को मार दिया है अब हमें इसके बारे में किसी को भी बताना नहीं है तुमारी मदर का insurance भी हमें मिलेगा इन पैसों से हमाची life start कर सकते है डियोंडरा बेन को बोली कि तुम जाकर सिर्फ लीवी को अब मार कराओ लीवी एक जगा पर छुबी हुई थी उसके पास गया और उसे कहा कि यहाँ से बाहर मत निकलना उसने यहाँ लीवी को बचाया था अब में पता चल चुका है कि बेन प्रीजन में क्यों कुछ भी नहीं बोल रहा था डियोंडरा और उसकी बेटी है यह उसकी family है इसे वो ट्रबल में नहीं लाना चाहता अगर उसने सब को सच बता दिया तो डियोंडरा जेल में चली जाएगी और उसकी बेटी का क्या होगा यह राज वो दफना रहा था डियोंडरा की बेटी ने लीवी के सरबर वार किया था क्योंकि लीवी सब को जब जान सकती है क्रॉस था यह लीवी ने ले लिया है यह उसे पदा चल गया था लीवी को अभी यह दोनों मिलकर मारने वाली थी तब लीवी यहाँ से एसकेप करके लीवी को ढूंटे ढूंदे लाइल भी वहा गया डियोंडरा उसके बेटी लीवी को रात में ढूंडनी पाए अब हम देखते हैं कि डियोंडरा के बारे में सब पुलिस को पदा चल चुका है लाइल लीवी को कहता है कि जो आदमी था जिसने सब लोगों को मार दिया था वो एक सीरियल किलर था तुम्हारी मदर ने उसे पैसे दिये थे जो भी लोग करजे में डूपते थे अब उसके पीछे पढ़ चुकी है बेन इनोसंट है इस वज़े से अब वो जेल से निकलने वाला है लीवी उसे आकर मिलती है लीवी कहती है कि हमारे सिस्टर को डियोंडरा ने मार दिया था पर फिर भी तुम उसे कवर कर रहे थे बेन कहता है कि में डियोंडरा से प्यार करता था मेरा बच्चा आने वाला था इसलिए मैंने सिक्रेट दबा कर रखा था लीवी उसे स्वारी कहती है उसने जोट बोला था कि उसके ब्रदर ने ही यह सब किया है एक्च्वल में उसने कुछ भी देखा नहीं था बेन पुछता है क्या अब हम फिर से फैमिली बन सकते है लीवी कहती है तुमारे बारे में कुछ भी नहीं जानती और तुम मेरे बारे में भी कुछ नहीं जानते हम एक दूसरे को जान भी नहीं सकते पर फिर भी तुम मेरे प्रदर हो यह हमेशा फैमिली रहने वाले है इन दोनों ने एक दुसरे को माफ कर दिया है बेन कहता है कि जब हम छोटे थे तब सब चीज़े गलत थी ऐसा नहीं है As a family हमरे पास बहुत सारे अच्छे मूमेंट्स थे वो हम कभी भी याद नहीं कर दे उसी यह सब याद है यह जब पाहर निकलेगा तो बेन उसे सब कुछ बताने वाला है लिली हमसे कहती है सच्चुच मैं ऐसा ही था मदर के मर जाने के बाद सब कुछ निकेट्व चीज़े ही मुझे दिख रही थी पर हम एक अच्छी फैमिली थे बेन भी एक अच्छा प्रदर था यह भी मैं भूल चुकी थी लाइफ की अब वो पॉजिटिव साइट देखने वाली है और अच्छे से लाइफ जीने वाली है अब वो धूप में एक नई रास्ते पर जा रही है यह हमें दिखाया जाता है और यह मूवी यही एंड हो जाती है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी इसी मूवीज लेकर आता रहता हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकान दबाना में मत भूले हम फिर से मिलेंगे और एक नई मूवीज के साथ अब तो के लिए थैंक यू और आपने आपका खैल रखिये